नमस्कार दोस्तों, आप सभी का अपने YouTube channel AshaStudyPoint पर स्वागत करता हूं। जैसा कि दोस्तों आप सभी देख रहे हैं, koshika vigyaan की सीरीज हम लोग चर्चा कर रहे हैं, जिसमें आज चर्चा करने वाले हैं koshika vigyaan से संबंधित प्रमुख भाग के बारे में। आज कुछ भागों के बारे में चर्चा करेंगे, फिर नेक्स्ट वीडियो में कुछ भागों के बारे में चर्चा करेंगे। यदि आपने इसके पहले koshika vigyaan का परिचय का वीडियो नहीं देखा है तो दोस्तों आप प्लेलिस्ट से जाकर उस वीडियो को देख लें। आइए देखते हैं koshika vigyaan में आज कौन-कौन से बिंदुओं पर चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले दोस्तों हम बात करें तो जीव द्रव्य क्या होता है इसके बारे में समझते हैं। किसी भी जीवन की उत्पत्ति के बारे में अगर हम बात करें तो जीव द्रव्य एक बहुत महत्वपूर्ण पदार्थ होता है और ये क्या होता है, ये किस तरीके से निर्मित होता है, इसके बारे में चर्चा करते हैं। दोस्तों बात करें तो यह तरल, गाढ़ा, पारभासी, लसलसा, वजन युक्त पदार्थ है। यानी सिंपल भाषा में हम बात करें तो जीव द्रव्य आप एक अंडे के एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। आपने अंडे को देखा होगा, उसको अगर फोड़ते हैं तो उसमें जिस तरीके से पदार्थ निकलता है वही क्या होता है, जीव द्रव्य का निर्माण करता है। यानी हम बात करें तो तरल, गाढ़ा, पारभासी, लसलसा, वजन युक्त पदार्थ ही क्या कहलाता है, जीव द्रव्य कहलाता है। जीव की सारी जैविक प्रक्रियाएं इसी के द्वारा होती हैं। यानी हम बात करें किसी भी जीव का निर्माण होता है तो सबसे पहली भूमिका जो होती है वो जीव द्रव्य की होती है। अब यहाँ से आप इस बिंदु को याद करें और हमेशा रिमाइंड करते रहें, क्योंकि यहाँ से प्रश्न बनता है, इंपॉर्टेंट टिक कर सकते हैं। क्वेश्चन पूछा जाता है जीव द्रव्य का नामकरण किसने किया था, तो आंसर आपका हो जाएगा पुरकिंजे ने। कब किया था? 1840 में, यानी 1840 में। तो देखिए सन तो कम पूछा जाता है, लेकिन ये बार बार पूछता है जीव द्रव्य का नामकरण किसने किया था, तो पुरकिंजे ने किया था। अब दोस्तों बात करें तो जीव द्रव्य के प्रकार के बारे में, तो जीव द्रव्य जो मुख्यतः दो प्रकार है। अगर हम बात करें पहला तो आपका हो जाता है केंद्रक द्रव्य, जिसको Nucleoplasm कहते हैं। दूसरा आपका आ जाता है कोशिका द्रव्य, जिसे Cytoplasm कहते हैं। तो क्वेश्चन अगर यहाँ से पूछता है आपसे कि Nucleoplasm या Cytoplasm किसके भाग होते हैं, तो जीव द्रव्य के ही भाग होते हैं। कभी-कभी क्या होता है हिंदी नहीं देता है तो इंग्लिश वाला ही वर्ड हिंदी में लिख देता है, तो दोनों को जाने आप। वहाँ पे अगर देता है केंद्रक द्रव्य या Nucleoplasm देता है तो दोनों ही बात एक ही है। या इसी तरीके से कोशिका द्रव्य के बारे में बात करें तो Cytoplasm या कोशिका द्रव्य। अब समझते हैं दोस्तों शॉर्ट में कि केंद्रक द्रव्य क्या होता है और कोशिका द्रव्य क्या होता है। देखिए जो डिफिनेशंस होती हैं केवल वो अपने नॉलेज के लिए आप सब इसको समझें, डिफिनेशन से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं बनते। जो ऑब्जेक्टिव महत्वपूर्ण बिंदु बनते हैं वो कहाँ कहाँ बनेंगे वो मैं भी आपको ऑब्जेक्टिव बताऊंगा। और जैसे जैसे आप वीडियोस को देखते जाते हैं या अपने टेक्स्ट बुक के माध्यम से क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं या प्रैक्टिस सेट करते हैं तो वहाँ प्रश्न मिलते जाते हैं, तो आपको तरीका पता चल जाता है किस तरीके हम ऑब्जेक्टिव बनाएं इनसे। चलिए दोस्तों तो बात करें केंद्रक, केंद्रक द्रव्य के बारे में। यह कोशिका में केंद्रक के अंदर रहता है।
और कोशिका द्रव्य के बारे में बात करें तो वह केंद्रक एवं कोशिका झिल्ली के बीच में पाई जाती है। यानी दोनों ही चीज़ें आपने देखा। Nucleoplasm कहाँ पे होता है? यह कोशिका में केंद्र, केंद्रक के अंदर रहता है। जबकि हम बात करें Cytoplasm का तो यह केंद्रक एवं कोशिका झिल्ली के बीच में पाई जाती है। तो इस तरीके दोस्तों कुछ चीज़ें और देखते हैं जीव द्रव्य से जो ऑब्जेक्टिव बनते हैं। क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे, जीव द्रव्य का निन्यानवे प्रतिशत भाग किन भागों से बना होता है? तो हम बात करें दोस्तों तो जीव द्रव्य का निन्यानवे प्रतिशत यानी निन्यानवे प्रतिशत भाग चार तत्वों से बना होता है। इन तत्वों का परसेंटेज आपके पेपर में पूछता है तो इसको याद रखें। दोस्तों हम बात करें तो पहला जो हमारा सबसे ज़्यादा भाग होता है वो ऑक्सीजन का होता है, O2 यानी 76 परसेंट छिहत्तर प्रतिशत होता है। कोई भी जीव है तो आप सभी को पता है कि उसको जीवन जीने के लिए ऑक्सीजन की कितनी महत्वपूर्ण भूमिका होती है, यानी ऑक्सीजन की मात्रा जितनी अच्छी होगी वहाँ पे जीवन उतना ही अच्छा होगा। तो बात करें तो जीव द्रव्य में सबसे ज़्यादा परसेंटेज किसका होता है? ऑक्सीजन का। कई बार परसेंटेज भी पूछा गया है तो 76 परसेंट होगा। नेक्स्ट आता है आपका ऑक्सीजन, यानी ऑक्सीजन के बाद कार्बन डाइऑक्साइड CO2 के बारे में बात करें तो वो होता है आपका 10.5 परसेंट। नेक्स्ट बात करें तो आता है आपका H2 यानी हाइड्रोजन 10 परसेंट, फिर आता है आपका N2 nitrogen 2.5 percent. तो इन रेशियो को आपको याद रखना है कि कितने कितने परसेंटेज में कौन सा तत्व पाया जाता है। जिस तरीके जीवन के लिए ऑक्सीजन महत्वपूर्ण होता है उसी तरीके जीवन के लिए कार्बन डाइऑक्साइड भी महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि आप सभी को पता है कि कार्बन डाइऑक्साइड पौधे क्या करते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं यानी लेते हैं और फिर क्या करते हैं, ऑक्सीजन का निर्माण करते हैं। जिस तरीके हमारे लिए ऑक्सीजन इंपॉर्टेंट होती है उसी तरीके पेड़ पौधों के लिए यानी पादप जगत के लिए कार्बन डाई आवश्यक होती है, या फिर हम कह सकते हैं उसकी आवश्यकता होती है। तो यहाँ पे आपने देखा चार तत्वों का क्या क्या परसेंटेज है। अब दोस्तों इससे रिलेटेड नेक्स्ट बिंदु पे चर्चा करते हैं। जीव द्रव्य का जो 80 प्रतिशत भाग जो होता है वो जल का होता है। तो आप सभी को एक चीज़ पता है कि कोई भी चीज़ अगर जीवन है उसमें तो पानी का जो परसेंटेज होता है वो ज़्यादा होता है अदर पदार्थ की अपेक्षा। तो यहाँ पे भी अगर हम जीव द्रव्य में भी बात करें तो पानी का परसेंटेज जो होता है वो आपका अस्सी प्रतिशत होता है। नेक्स्ट दोस्तों बात करें तो जीव द्रव्य में कार्बनिक व अकार्बनिक यौगिकों का अनुपात कभी-कभी पूछ लेता है, रेशियो पूछ लेता है। तो कार्बनिक के बारे में हम बात करें तो 81 और अकार्बनिक की बात करें तो 19, यानी ये जो रेशियो होता है कार्बनिक और अकार्बनिक यौगिक यौगिकों का अनुपात वो इक्यासी अनुपात उन्नीस में होता है। तो कई बार यहाँ से भी ऑब्जेक्टिव बने तो एक बार रिकॉल करते हैं इन महत्वपूर्ण बिंदुओं को, देखिएगा। पहला प्रश्न आपका यही पूछा जाता है, जीव द्रव्य का नामकरण किसने किया? तो पुरकिंजे ने किया।
फिर जीव द्रव्य कितने प्रकार के होते हैं? तो जीव द्रव्य आपके दो प्रकार के होते हैं, और अगर उनसे क्वेश्चन रिलेटेड पूछता है तो वो हो जाएगा आपका केंद्रक द्रव्य यानी Nucleoplasm और दूसरा कोशिका द्रव्य Cytoplasm. अब दोस्तों नेक्स्ट हम चर्चा करें तो जीव द्रव्य का 99% भाग चार तत्वों से बना होता है, जिसमें आपका ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, हाइड्रोजन है और नाइट्रोजन है। फिर क्वेश्चन आपसे पूछता है जीव द्रव्य में सबसे ज़्यादा प्रतिशत किसका होता है? तो जल का होता है, वो कितना परसेंट होता है? तो 80% होता है। फिर इसके बाद कार्बनिक अकार्बनिक का अनुपात अगर पूछ लेता है तो आपका इक्यासी अनुपात उन्नीस हो जाता है। तो इस तरीके हम लोगों ने देखा दोस्तों जीव द्रव्य से बनने वाले महत्वपूर्ण बिंदु। अब हम चर्चा करते हैं कोशिका के प्रमुख भाग, जिसमें हम चर्चा करेंगे आज कोशिका भित्ति के बारे में, कोशिका झिल्ली के बारे में, तारक काय यानी centrosome के बारे में, अंतःप्रद्रव्य जालिका के बारे में चर्चा करेंगे, फिर इसके बाद राइबोसोम के बारे में चर्चा करेंगे। बचे हुए जो प्रमुख भाग हैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड किया जाएगा, उसमें आप देखेंगे। तो आइए दोस्तों चर्चा करते हैं पहले कोशिका भित्ति यानी Cell wall. आप सभी को पता है Cell wall मतलब होता है किसी भी बाहरी आवरण, यानी किसी भी पदार्थ का बाहरी आवरण जो होता है वो कोशिका भित्ति या Cell wall के नाम से जाना जाता है। पिछली वीडियो में आप लोगों ने दोस्तों देखा होगा जहां पे मैंने कोशिका के बारे में बताया था, उसमें प्रोकैरियोटिक Cell यूकैरियोटिक Cell में मैंने वो डायग्राम के माध्यम से आपको वहाँ पे कोशिका भित्ति के बारे में और cell membrane यानी कोशिका झिल्ली के बारे में, डीएनए के बारे में वो फिगर में एक्सप्लेन करके दिखाया है। तो आप अगर उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाएं, पहले उस वीडियो को देखें फिर इस वीडियो को देखें। तो चलिए दोस्तों चर्चा करते हैं Cell wall के बारे में। केवल पादप कोशिका में पाया जाता है और वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे ये आपका आ जाता है, कोशिका भित्ति बनी किसकी होती है? तो सेलुलोज की बनी होती है। तो ये इंपॉर्टेंट है, देखिएगा जो किसका बना होता है यहाँ से प्रश्न बनता है, काइटिन से क्या बना होता है, सेलुलोज से क्या बना होता है, आ, राइबोसोम से क्या, किस राइबोसोम बनने में क्या क्या चीज़ें होती हैं। तो इस तरीके से जो भी मैं ऑब्जेक्टिव्स आपको यहाँ पे बताता जा रहा हूँ पॉइंट, आप उनको तैयार करते जाएं। तो क्वेश्चन ऐसे पूछता है कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है, वहाँ पे ऑप्शन दे देगा काइटिन है, सेलुलोज है, माल्टोज है, फ्रैक्टोज है, तो वहाँ पे आपको टिक कर देना होगा सेलुलोज। नेक्स्ट दोस्तों कार्य के बारे में बात कर लेते हैं कि कोशिका भित्ति का कार्य क्या होता है। तो कोशिका को निश्चित आकृति एवं आकार बनाए, आकार बनाने में सहायक होती है। जैसे कि आप सभी को पता है, वाल से ही समझ लीजिए दीवार, यानी किसी कमरे को हमें निर्माण करना है तो कमरे का आकार लंबा होगा, गोल होगा, चौड़ा होगा, इस तरीके से तो दीवार डिपेंड करती है। यानी जिस तरीके से हम दीवार बनाते हैं उसी तरीके का हमें कमरे में स्पेस मिलता है, यानी आकृति मिलती है। तो महत्वपूर्ण भूमिका है इसकी कि ये क्या करता है, कोशिका को निश्चित आकृति और आकार बनाए रखने में सहायक होता है।
दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट पे चर्चा करते हैं कोशिका झिल्ली के बारे में, cell membrane. Cell membrane क्या होता है? यह अर्धपारगम झिल्ली होती है। यहाँ पे दोस्तों एक वर्ड आ गया अर्धपारगम, इसको समझ लीजिएगा। अर्धपारगम के बारे में हम अगर बात करें तो ये वो झिल्ली होती है, यही निर्धारित करते हैं कि कौन से तत्व अंदर से बाहर जाएंगे, बाहर से अंदर जाएंगे। अर्धपारगम का मतलब यही होता है। यानी सिंपल भाषा में हम बात करें तो कोशिका झिल्ली यह निर्धारित करती है कि कौन से पदार्थ अंदर जाएंगे और कौन से पदार्थ अंदर से बाहर जाएंगे। यानी जस्ट जो इसका कार्य है मुख्य, वही अर्धपारगम का मतलब है। नेक्स्ट दोस्तों बात करें तो कोशिका के सभी अवयव एक पतली झिल्ली के कारण घिरे रहते हैं। कार्य के बारे में चर्चा करते हैं तो कोशिका के अंदर जाने वाले और अंदर से बाहर जाने वाले पदार्थों का निर्धारण करना है। तो कई बार प्रश्न यहाँ से बनता है इस तरीके से कि कोशिका में वो कौन सा भाग होता है जो क्या करता है, तत्वों का निर्धारण करता है, तो वो आपका हो जाएगा cell membrane यानी कोशिका झिल्ली हो जाएगी। नेक्स्ट दोस्तों बात करते हैं तारक काय यानी centrosome के बारे में। देखिए कभी-कभी क्या होता है कि ये तारक काय वर्ड ना यूज करके वहाँ पे centrosome ही कर देगा, तो इसको ध्यान दीजिएगा आप सभी, इसलिए मैंने दोनों चीज़ें लिख दी हैं कि आप इंग्लिश में भी इनको जानें। चलिए नेक्स्ट बात करें दोस्तों तो पहला इसका महत्वपूर्ण बिंदु है, इसकी खोज अठारह सौ अट्ठासी, अठारह सौ अट्ठासी में टी बोवेरी ने की थी। तो ये प्रश्न पूछा भी जाता है कि तारक का या centrosome की खोज किसने की थी, तो बोवेरी ने की थी। नेक्स्ट पॉइंट, यह जंतु कोशिका, यह केवल जंतु कोशिकाओं में पाया जाता है, जैसा कि आपने ऊपर अभी देखा ये पादप में और ये क्या जंतु में, क्योंकि मैंने इसके बारे में आप सभी को बताया था कि सेल्स जो है वो दो प्रकार की हैं, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक। इसी के कारण क्या होता है, चीज़ों का निर्धारण किया जाता है। नेक्स्ट, तारक काय के अंदर एक या दो कण जैसी संरचना होती है जिसे सेंट्रियोल कहते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे एक वर्ड आ गया सेंट्रियोल, बार बार ये भी प्रश्न में पूछा जाता है कि सेंट्रियोल क्या होता है। तो सेंट्रियोल एक ऐसा तत्व होता है या पदार्थ होता है जो क्या करता है, कोशिका विभाजन में मदद करता है। वो पॉइंट मैंने यहाँ पे नोट भी कर रखा है। कई बार प्रश्न यही पूछ लेता है आपसे कि कोशिका विभाजन में इनमें से क्या मदद करता है, तो वहाँ ऑप्शन आपका सेंट्रियोल दिया होगा, वहाँ आपको टिक करना होगा। तो चलिए, पहला इसका कार्य क्या होता है, यह कोशिका विभाजन में मदद करता है। दूसरा पॉइंट क्या होता है, समसूत्री विभाजन में यह ध्रुव का निर्माण करता है। तो ये दो चीज़ें आपकी यहाँ पे सेंट्रियोल से संबंधित है। पहला तो कोशिका विभाजन में मदद करता है, दूसरा क्या होता है, समसूत्री विभाजन में ध्रुव का निर्माण करता है। आइए नेक्स्ट दोस्तों चर्चा करते हैं अंतःप्रद्रव्य जालिका यानी EndoplasmicReticulum, इसको देखते हैं इसका कार्य क्या होता है।
यह एक ओर केंद्रक झिल्ली से, दूसरी ओर कोशिका कला से संबद्ध होती यानी जुड़ी होती है। यानी इन दोनों के बीच में पाए जाने वाले को हम किस नाम से जानते हैं? अंतःप्रद्रव्य जालिका यानी EndoplasmicReticulum के नाम से जानते हैं। जो ये क्या होती है, एक तरफ आपका केंद्रक झिल्ली से और दूसरी तरफ क्या होती है, कोशिका कला से जुड़ी होती है या संबद्ध होती है। इस जालिका के कुछ भागों पर किनारे किनारे छोटे छोटे कणिकाएं बनी रहती हैं जिन्हें राइबोसोम कहते हैं। अब यहाँ पे एक बिंदु आपका फिर से निकल के आता है राइबोसोम। तो राइबोसोम से भी क्वेश्चन बनते हैं पेपर में। अभी हम राइबोसोम को जानेंगे, पहले अंतःप्रद्रव्य जालिका का कार्य देख लेते हैं। देखिए जो भी बिंदु हैं यहाँ पे मैंने उनके महत्वपूर्ण तत्व प्लस उसके कार्य सभी में नोट किए हैं, क्योंकि यहाँ से बार-बार ऑब्जेक्टिव्स मिलते हैं। कार्य के बारे में बात करें दोस्तों तो सभी वसाओं व प्रोटीनों का संचरण करना जो विभिन्न झिल्लियों जैसे कोशिका झिल्ली, केंद्रक झिल्ली आदि का निर्माण करते हैं। तो ये कार्य किसका होता है? अंतःप्रद्रव्य जालिका का। अब चर्चा कर लेते हैं राइबोसोम के बारे में। राइबोसोम का पहला जो बिंदु आपका महत्वपूर्ण बनता है, क्वेश्चन पूछता है किसने इसकी खोज की थी सर्वप्रथम या राइबोसोम नाम किसने दिया था। तो हम दोस्तों बात करें तो वो हमारे वैज्ञानिक हैं रॉबिन्स एवं ब्राउन ने 1953, 1953 में सर्वप्रथम पादप कोशिका में इसे देखा था। जैसा कि हम आपको जगत के बारे में पढ़ा चुके हैं, पांच जगत, जहां पे मैंने मोनेरा, प्रोटिस्टा, पादप, कवक और जंतु के बारे में चर्चा किया है। तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि मैं बार-बार आप सभी से कहूँगा कि अगर कोई भी वीडियो आप मिस करते हैं तो हो सकता है नेक्स्ट वीडियो आपको उतना समझ में ना आए जितना आप कंटिन्यूअस सारी वीडियो को अगर देखते हैं तो समझ में आता है। तो आप सारी वीडियोस को देखते रहें साथ-साथ में, और साथ में नोट्स आप अपना तैयार करते रहें। जब आप एग्ज़ाम में बैठेंगे तो आप देखेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न आपको नोट्स से मिलेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों पहला पॉइंट हमारा राइबोसोम के बारे में, रॉबिन्स एवं ब्राउन ने उन्नीस सौ तिरपन में सर्वप्रथम पादप कोशिका में राइबोसोम को देखा। अब नेक्स्ट, जी पेलाडे ने जंतु कोशिका में देखा और नामकरण किया। तो यहाँ से प्रश्न आपका पूछा जाता है खोजा किसने, तो आंसर आपका हो जाएगा रॉबिन्स एवं ब्राउन ने। नामकरण किसने किया, तो जी पेलाडे हो जाएगा। दोनों में डिफरेंसेस है। इन्होंने क्या किया, पादप कोशिका में इस चीज़ को ढूंढा था और इन्होंने क्या किया था, जंतु कोशिका में ढूंढा था। नेक्स्ट दोस्तों बात करते हैं राइबोन्यूक्लिक एसिड नामक अम्ल और प्रोटीन की बनी होती है। यानी अगर क्वेश्चन पूछता है Ribosomes किसका बना होता है, तो दो तत्वों से मिलकर बना होता है। पहला होता है राइबोन्यूक्लिक एसिड और दूसरा होता है आपका प्रोटीन से मिलकर बनी होती है। नेक्स्ट पॉइंट चर्चा करें हम तो प्रोटीन संश्लेषण के लिए उपयुक्त स्थान प्रदान करती है, स्थान प्रदान करती है। नेक्स्ट पॉइंट है प्रोटीन का उत्पादन स्थल है। तो यहाँ से एक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न फिर से निकल के आता है, क्वेश्चन बार बार पूछता है, प्रोटीन की फैक्ट्री किसे कहते हैं। तो दोस्तों ये पॉइंट आप नोट करिए इंपॉर्टेंट करके, इसे प्रोटीन की फैक्ट्री कहते हैं। तो क्वेश्चन पूछा जाता है प्रोटीन की फैक्ट्री किसे कहते हैं, लाइसोसोम, Ribosome या कवक, किस तरीके से, तो आपका ऑप्शन जो हो जाएगा Ribosome हो जाएगा। अंतिम पॉइंट पे आज चर्चा करते हैं, बाकी नेक्स्ट वीडियो में और भी इनके महत्वपूर्ण भाग के बारे में चर्चा करेंगे। एक नोट करके आप नोट कर लीजिएगा, स्तनियों के आरबीसी में Ribosomes नहीं पाया जाता है, उसका रीजन केवल इतना है, आरबीसी द्वारा प्रोटीन संश्लेषित नहीं होता है। तो ये चीज़ें आपने देखा आज, यानी हम लोगों ने सारे बिंदुओं पर चर्चा किया, koshika k pramukh भाग में, कोशिका भित्ति के बारे में, कोशिका झिल्ली के बारे में, centrosome के बारे में, अंतःप्रद्रव्य जालिका के बारे में, Ribosomes के बारे में। नेक्स्ट वीडियो इसी के आगे होगी। धन्यवाद दोस्तों।